नमस्कार साथियों, UPSC करंट अफेयर्स प्रोग्राम में आप सबका स्वागत है। मेरा नाम दीपांश है और इस वक्त की अपडेट में हम भारत के पहले केरोसिन संचालित रॉकेट के बारे में चर्चा करेंगे। दोस्तों, चेन्नई स्थित Agnikul Cosmos प्राइवेट लिमिटेड ने हाल ही में भारत के पहले केरोसिन ऑक्सीजन संचालित रॉकेट को लॉन्च करने की घोषणा की है। Agnikul Cosmos कुछ ही हफ्तों में अपना पहला rocket Agnibaan suborbital technological demonstrator launch करने जा रही है। आपको बता दें कि अग्निबाण सबऑर्बिटल टेक्नोलॉजिकल डेमोन्स्ट्रेटर किसी भारतीय फर्म द्वारा निजी तौर पर बनाया गया पहला तरल ईंधन वाला रॉकेट होगा। दोस्तों, अग्निबाण सबऑर्बिटल टेक्नोलॉजिकल डेमोन्स्ट्रेटर को पूरी तरह से स्वदेशी रूप से डिजाइन और विकसित किया गया है। बता दें कि ठोस ईंधन वाले रॉकेट की तुलना में तरल ईंधन वाले रॉकेट को डिजाइन करना और बनाना अधिक जटिल होता है। साथियों, Agnibaan suborbital technological demonstrator Agnilet engine द्वारा संचालित एक सिंगल स्टेज लॉन्च वाहन है। इसमें पूरी तरह से three D printed single piece six K N semi cryogenic engine का उपयोग किया गया है। सबऑर्बिटल प्रक्षेपण का उपयोग यान को पृथ्वी के ऊपरी वायुमंडल में ले जाने के लिए होता है, न कि अंतरिक्ष में जाने के लिए। Agnikul Cosmos प्राइवेट लिमिटेड एक भारतीय एरोस्पेस निर्माता कंपनी है जो आईआईटी मद्रास के राष्ट्रीय दहन अनुसंधान एवं विकास केंद्र में स्थित है। गौरतलब है कि Agnikul Cosmos का प्राथमिक उद्देश्य अंतरिक्ष अन्वेषण को सुलभ और लागत प्रभावी बनाना है। भारतीय अंतरिक्ष एजेंसी इसरो भी अपने स्वयं के अर्ध क्रायोजेनिक इंजन का परीक्षण कर रही है। आपको बताते चलें कि इसरो का अर्ध क्रायोजेनिक इंजन SCE 2000 अधिक शक्तिशाली और परिष्कृत है। यह LVM three rocket की उठाने की शक्ति को महत्वपूर्ण रूप से बढ़ाने में मददगार होगा।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.